हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे एक और theorem के बारे में। Riesz lemma का एप्लीकेशन है जो कि एग्ज़ाम में पूछा गया है और काफ़ी यूनिवर्सिटी में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Let X be a non linear space. X क्या है? कोई नॉन लीनियर स्पेस है, okay. And the close until wall M equal to x belongs to capital M such that norm of x less than equal to 1 is compact. उसने कहा है कि x कोई क्या है, एक नॉन लीनियर स्पेस है, okay, and closed until wall यानी किसके अंदर का अंतर्गत, यानी m क्या है, x belongs to m है, ठीक है ना। जो x है m में बिलोंग्स कर रहा है, m ये क्या है यहाँ पर क्लोज्ड है, जानते हो पहले से ही। Norm of x less than equal to one है, ये क्या है पूरा सेट m is compact, यानी इसको क्या बताना है कि m हमारा क्या है, कॉम्पैक्ट है, ओके। तो हमें इसको कॉम्पैक्ट प्रूव करके बताना है। और यहाँ पर दिया गया है कि x is finite dimensional, x क्या है, फाइनाइट डायमेंशनल। तो देखते हैं इसका प्रूफ, बढ़ते हैं। Let M be a, let M is a compact, लिखते हैं, मानते हैं कि m क्या है, कॉम्पैक्ट है। अब हमें इसको प्रूव करना है, ओके। तो हम किस तरीके से इसको प्रूव करेंगे, अब हम इसको इनवर्स तरीके से प्रूव करेंगे। तो we will be prove that by contradiction. तो लेट if contradiction से प्रूव करेंगे तो हम क्या करते हैं कि लेट यदि if possible dimensional of non linear space x is in x is finite, sorry infinite, ठीक है ना। एक्स की जो नॉन लीनियर स्पेस है वो कैसा है, इनफाइनाइट। देखिए हमें कॉम्पैक्ट बताना है और कॉम्पैक्ट हमारी कॉम्पैक्ट की जो शर्त होती है ये तभी होता है जब हमारा कैसा होता है, फाइनाइट डायमेंशनल होता है। तो हम क्या है इसको कॉन्ट्राडिक्शन लेकर कर रहे हैं, यानी इनफाइनाइट, इनफाइनाइट से पूरा हम ये प्रूफ हो जाएगा। तो हम इस बता देंगे कि हमारा x finite dimension not finite है, तो हमारा ये वो भी नहीं होगा, तो हम लिख सकते हैं कि एक्स हमारा एक कॉम्पैक्ट स्पेस है, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको कॉन्ट्राडिक्शन की सहायता से सॉल्व कर रहे हैं। तो हम लेते हैं कि choose a vector x one, x one कोई एक वेक्टर है such that norm of x one equal to one, okay. तो let x one is a sub space generated x one, जो एक्स वन है वो किसका सब सब स्पेस है, एक्स वन का, ठीक है। तो जो एक्स वन है जो सीक्वेंस है किसमें, एक्स वन, और जहाँ पर x one does not equal to zero.
तो अब देखिए यहाँ पर इतना चीज़ पता है, जब x1, ये यहाँ पर जो x1 है, x1 क्या है, क्लोज्ड सब स्पेस, यानी जैसा कि हमने पिछले lemma में पढ़ा था कि जब क्लोज्ड सब स्पेस होता है तो उसका डायमेंशनल होता है, और डायमेंशनल होता है तो उसका बेसिस होता है, तो उसका सीक्वेंस, तो यहाँ पर सीक्वेंस लिखा है, तो यहाँ पर हमने लिख दिया कि x1 जो sequence x1 is a basis of sub space x1, जो x1 का सब स्पेस है x1, इसका क्या है, बेसिस है। जब ये बेसिस होगा तो उसका क्या होगा, डायमेंशनल, तो dimensional x1 equal to one, और जब ये डायमेंशनल होगा तो हम लिख सकते हैं कि x1 is closed sub space. Okay, तो also we can say that, हम कह सकते हैं कि x1 is a proper closed linear sub space of x, कि जो x1 है वो कैसा है, proper closed linear sub space, किसका है, x का। ओके, तो इतना चीज़ समझ में आ गया होगा कि कोई वेक्टर x1 लिया है, सच दैट किया है, और x1 क्या है हमारा सब स्पेस x1 में है। अब हमारा ये चीज़ बता दिया है कि जो x1 है सब स्पेस x1 में है, ठीक है ना। तो इसका जब ये, तो हमने क्या कर दिया, इसमें बेसिस ले लिया, बेसिस का क्या होता है, डायमेंशनल, तो ये क्या हो गया, क्लोज्ड। अब हम क्या करेंगे इनके, अब हम क्या है, riesz lemma, riesz lemma की सहायता से लिखेंगे। तो हमने क्या किया, there exist x two belongs to x, वहां पर एक्स वन किया, अब क्या कर रहे हैं एक्स टू। तो हमने क्या कर दिया कि जो हमने riesz lemma है, riesz lemma हमारी क्या होती है कि एम क्या है, एम जब क्या है सब स्पेस एक्स का है तो there exist z belongs x में कर रहा है सच that, तो क्या होता है norm of z equal to one होता है, और दूसरा होता है norm of z minus x equal less than equal to greater than equal to theta, ठीक है ना, यहाँ पर थीटा जहाँ पर एक्स बिलोंग्स टू एम। तो हमने क्या कर दिया सच that की जो एक्स टू नॉर्म, इसलिए हमने यहाँ पर क्या लिख दिया कि जो एक्स टू है यहाँ पर तो जेड का था, जेड बिलोंग्स एक्स में कर रहा है, यहाँ पर क्या कर रहा है एक्स टू बिलोंग्स एक्स में कर रहा है, तो हमने लिख दिया such that x two norm of x two equal to one. Okay, और सेकंड क्या है जेड, जेड की जगह क्या है x two, x two minus x, यानी हमारा पहला क्या था सभी एक्स वन, ये क्या है greater than equal to theta, और थीटा बिलोंग्स किस में कर रहे हैं ओपन इंटरवल जीरो टू वन। तो हमने क्या किया थीटा की वैल्यू लेट कर दी वन बाई टू, तो एक्स टू हमारा क्या है वन है, यहाँ पर x two minus x one क्या है less than equal greater than equal to क्या है वन बाई टू कर दिया थीटा के इक्वल टू। अब हमने क्या किया कि जो एक्स टू है, अब एक्स टू जो हमारा सब स्पेस जनरेट सब स्पेस होगा किसकी सहायता से रखें हैं riesz lemma की, sub space generated by x one and x two, x one x two से होगा, तो हम लिख सकते हैं कि एक्स टू हमारा क्या है एक्स वन एक्स टू का सीक्वेंस है, तो x one x two is a basis of x two, जब इसका बेसिस होगा तो इसका डायमेंशनल होगा, बिल्कुल वही चीज़ हमें करते जाना है, जब इसका बेसिस होगा तो उसका डायमेंशनल होगा, और डायमेंशनल होगा तो x two is the proper and closed linear sub space.
तो जब ये डायमेंशनल हो गया तो ये क्या सा हो जाएगा, x two closed sub space हो जाएगा। Then by riesz lemma की सहायता से लिखते हैं इसी प्रकार। देखिए हमें हमने क्या कर लिया, एक्स वन भी कर लिया, एक्स टू भी कर लिया, अब हम एक्स थ्री लिखते हैं। तो हमने एक्स थ्री को ज्यों का त्यों लिखा, एक्स वन जेड की जगह, ठीक है ना, यहाँ पर जेड की जगह X three minus X one, और यहाँ पर क्या हो गया एक्स थ्री, क्योंकि ये टू थे एक्स वन और एक्स टू, घटा दिया। अब हम क्या करते जाएंगे, यही अगर हमने देखिए पहला हमने किसके लिए लिया था, एक्स वन के लिए, एक्स टू के लिए, एक्स थ्री, तो यही हम प्रोसेस क्या करते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे। तो repeating the process we can get sequence X n. हम इस तरीके से कौन सी सीक्वेंस प्राप्त करेंगे, एक्स एन, जो किस में होगा, एलिमेंट इन एम में। तो हम लिख सकते हैं norm of X m minus X n greater than equal to one by two, और एक्स जो सीक्वेंस एक्स एन है can not have been convergent sequence in M. क्यों है, क्योंकि लेस देन इक्वल टू होता है, बट ये क्या है यहाँ पर ग्रेटर देन इक्वल टू है, तो ये हमारा कैसा नहीं होगा, कन्वर्जेंट नहीं होगा, ठीक है ना। जब ये कन्वर्जेंट नहीं है तो एम हमारा कैसा नहीं है, कॉम्पैक्ट नहीं है, तो विच इज कंट्राडिक्शन, कंट्राडिक्शन लिख सकते हैं। तो कंट्राडिक्शन से बता सकते हैं कि एक्स इज हमारा कैसा है, फाइनाइट डायमेंशनल है, और यही हमें कैसा करना था, प्रूव करना था, इसलिए हमने कंट्राडिक्शन को लिखकर लिया है। देखिए एक बार इसका समरी देख लेते हैं कि हमने क्या-क्या चीज़ इसमें की है। सबसे पहले हमने क्या किया कि कॉम्पैक्ट माना है, कॉम्पैक्ट, ठीक है ना। जब हमने कॉम्पैक्ट सब स्पेस माना है तो कॉम्पैक्ट मानने के बाद हमने क्या किया कि उसका हमने कंट्राडिक्शन लिया, और कंट्राडिक्शन की सहायता से हमने फाइनाइट को इनफाइनाइट में बदला। जब इनफाइनाइट तो सबसे पहले हम किस में गए, X one belongs to capital X, तो जो हमारा norm ऑफ एक्स वन हो गया, ठीक है ना, जब ये एक्स वन है तो हमारा इसका क्या होगा, सब स्पेस ऑफ एक्स वन का होगा, तो इसका डायमेंशनल होगा, डायमेंशनल होगा तो एक्स वन हमारा क्लोज्ड होगा। इसी तरीके से एक्स टू होगा, एक्स थ्री होगा। ये हम क्रिया क्या करते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे। जब एक्स टू होगा तो हम थीटा इक्वल टू क्या ले लेते हैं, वन बाई टू, ये हमारे riesz lemma की सहायता से। तो हम क्या करते जाते हैं, रिपीट करते जाते हैं, और यही हमारा लास्ट में आ जाता है। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो और theorem समझ में आई हो तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, और अगर आपने पहले से ही सब्सक्राइब किया है तो आपके साथ जो भी सहपाठी और जो भी क्लासमेट पढ़ते हों उनसे भी सब्सक्राइब करवाइए। आप हमारी हेल्प कीजिए। फिर मैं ऐसे ही ऐसे और नेक्स्ट लेक्चर हम लाते रहेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।